आज 2 अक्टूबर यानी Mahatma Gandhi की जयंती है। गांधी जी के जीवन के कई ऐसे किस्से हैं, जिनमें जीवन को सुख और सफल बनाने के सूत्र छिपे हैं। अगर इन सूत्रों को जीवन में उतार लिया जाए तो हमारी सभी समस्याएं खत्म हो सकती हैं। आज 2 अक्टूबर को Oureducation चैनल पर जानिए गांधी जी का एक ऐसा किस्सा, जिसमें गांधी जी ने गलतियां स्वीकार करने की सलाह दी है। अगर अभी तक आपने हमारा Oureducation चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो आप सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें। चलिए बढ़ते हैं आगे। Mahatma Gandhi जब जी छोटे थे तब एक दिन उन्होंने अपने ही घर में चोरी कर ली थी। इस बारे में गांधी जी ने भी खुद जिक्र किया था। बालक मोहनदास ने बड़े भाई के सोने के कड़े में से कुछ सोना निकाल लिया था। मोहनदास अपनी कुछ जरूरतें पूरी करना चाहते थे, जिसके लिए उन्हें धन की जरूरत थी। उन्होंने चोरी कर ली, लेकिन बाद अपनी गलती का एहसास हुआ तो उन्हें बहुत पछतावा हुआ। वे सोचने लगे कि अब इस गलती को किसके सामने स्वीकार किया जाए। मोहनदास ने पिता के सामने गलती स्वीकार करने का निश्चय किया। उन्हें डर भी लग रहा था कि अगर चोरी के बारे में बताऊंगा तो सजा भी मिलेगी। मोहनदास ने डरते डरते अपने पिता को एक चिट्ठी लिखी। चिट्ठी ने उन्होंने अपनी गलती के बारे में लिखा था। जब मोहनदास के पिता को चिट्ठी मिली तो उन्होंने उसे पढ़ा। चिट्ठी में पूरी बात लिखने के साथ ही लिखा था कि मैंने गलती की है और मैं अपनी गलती स्वीकार करता हूँ, मैं इसकी सजा मानने के लिए भी तैयार हूँ। जैसे ही मोहनदास के पिता ने चिट्ठी पढ़ी तो उनकी आंखों से आंसू आ गए और वे मौन हो गए। जबकि मोहनदास ने सोचा था कि पिता से डांट पड़ेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। पिता के मौन ने गांधी जी की सोच बदल दी। इस घटना के बाद से ही संसार को Mahatma Gandhi के रूप में सबसे ईमानदार व्यक्ति मिल गया। गांधी जी की सीख हम सभी को आज 2 अक्टूबर के दिन जरूर लेनी चाहिए। इस घटना में गांधी जी ने संदेश दिया है कि गलती किसी से भी हो सकती है, लेकिन श्रेष्ठ इंसान वही है जो अपनी गलती स्वीकार करता है, उसे सुधारता है और संकल्प लेता है कि जीवन में दोबारा ऐसी कोई गलती नहीं करूंगा। गांधी जी की ये सीख मानने से किसी भी व्यक्ति का जीवन बदल सकता है। इसी तरह के इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। Oureducation के इस न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि सबसे पहले कोई भी एजुकेशन न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचे। आप लोग अपना ध्यान रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।